Hello Friends, स्वागत है आप सबका हमारे इस YouTube channel पर। आप सभी का मोबाइल में Chrome browser रहता है, क्योंकि आप जब नया मोबाइल खरीदते हो तो कंपनी ने इसे पहले से इंस्टॉल करके दिया हुआ है। तो दोस्तों, आज मैं chrome browser का ऐसे तीन हिडन फीचर्स बताने वाला हूँ जो आपका मोबाइल कभी भी कोई हैक नहीं कर सकता। आपके बहुत बड़ा बड़ा नुकसान होने से आप बच जाएंगे। तो इसलिए कहता हूँ दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, सबसे पहले chrome browser को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप लोग सोचेंगे कि मैं तो chrome browser में यूट्यूब देखता हूँ, फेसबुक देखता हूँ और वीडियोस भी देखता हूँ, तो कोई तो दिक्कत नहीं आता, तो इसमें नया क्या है? तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपका बहुत बड़ा नुकसान होने से बच जाएगा। तो दोस्तों, पहला ट्रिक है, तो मान लीजिए कि आप गूगल में जाकर कुछ ऐसा चीज़ सर्च कर रहे हैं जो आप किसी को बताना नहीं चाहते या प्राइवेट रखना चाहते हैं, या फिर ऐसी वेबसाइट को ओपन करना चाहते हैं जो आप किसी के साथ भी शेयर करना नहीं चाहते हैं। तो हो सकता है कि आप 18 प्लस की कुछ चीज़ें देख रहे हो। तो दोस्तों, आप कैसे कंफर्म करोगे कि आपकी मोबाइल की जो कैमरा है उसे एक्सेस करके आपकी फ़ोटो ना ले? तो दोस्तों, आप कैसे कंफर्म रहेंगे कि उस वेबसाइट वाला आपकी कैमरा को एक्सेस करके आपकी फ़ोटो ना ले सके? तो हो सकता है आप गलती से आपकी कैमरे का अलाउ परमिशन दे रखा हो। हो सकता है दोस्तों आपकी फ़ोटो कोई दूसरे बंदे के पास पहुंच जाए। तो आप पूरी तरीके से प्राइवेट रहना चाहते हैं तो आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर थ्री डॉट का एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे सेटिंग पर क्लिक कीजिए। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद तो नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा साइट सेटिंग, उस पर क्लिक कीजिए। साइट सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कैमरा। क्लिक करने के बाद तो यहाँ पर कैमरा का एक्सेस अलाउ ऑन है, तो आप लोगों को इसे बंद कर देना है। तो दोस्तों, ये था हमारा पहला ट्रिक। तो दोस्तों, आप बात करेंगे सेकंड ट्रिक के बारे में। तो दोस्तों, हमारा जो प्राइवेट डाटा है वो हैक ना हो, जैसा कि इंटरनेट बैंकिंग हो गया, फेसबुक का पासवर्ड, व्हाट्सएप का पासवर्ड, यहाँ पर कुछ भी किसी भी तरह का डाटा हैक ना हो, उसके लिए आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा। तो फिर से आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद नीचे सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद तो यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सेफ ब्राउजिंग, तो उस पर क्लिक करना है। सेफ ब्राउजिंग पर क्लिक करने के बाद तो दोस्तों, अगर आप फुल सेफ्टी में रहना चाहते हैं तो यहाँ पर इनहेंस प्रोटेक्शन पर क्लिक कीजिए, यानी कि आपकी प्रोटेक्शन को इनहेंस करके रखेंगे, यानी कि बढ़ा के रखेंगे।
तो दोस्तों ये थी हमारी सेकंड नंबर की सेटिंग। तो दोस्तों आप बात करेंगे थर्ड ट्रिक की। तो दोस्तों यहाँ पर होता क्या है, जब आप किसी गलत वेबसाइट पर विजिट करते हैं तो उस वेबसाइट से आप लोगों की मोबाइल में गलत गलत नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों अगर आप किसी लोगों के साथ खड़े हैं तो आपकी मोबाइल में ऐसा नोटिफिकेशन आए तो बहुत दिक्कत हो जाता है। तो ऐसी वेबसाइट पे विजिट करने के बाद उस वेबसाइट आपकी मोबाइल में नोटिफिकेशन भेजने लगती है। तो दोस्तों इस तरह का notification off करने के लिए आपको एक सेटिंग करना पड़ेगा। तो दोस्तों फिर से आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करना है। सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद तो दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन, उस पर क्लिक कीजिए। नोटिफिकेशन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद तो दोस्तों यहाँ पर जो अलाउ नोटिफिकेशन का ऑप्शन है वो ऑन है, तो आप इसे बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद आपकी मोबाइल में chrome browser से कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो दोस्तों अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe ज़रूर करें। Thank you.